Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं ragda pattice, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन प्रेस नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। तो pattice की ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ मैंने मटर ले ली है। जी हाँ, हम इसी की ग्रेवी बनाएँगे। तो इसे मैंने रात भर भिगो कर रखा है पानी में और अब इसे मैं कुकर में डालकर चार से पाँच सीटी लगा लेंगे। तो अब मैं यहाँ इस मटर को इसको प्रेशर कुकर में डाल दूँगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ जो मटर है वो उबल चुकी है। अब हम इसकी ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ हम कढ़ाई रखेंगे, फिर साथ ही हम इसमें तेल डाल देंगे। यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाल लिया है। तो यहाँ तेल गर्म हो चुका है। अब हमने उसमें डाल दिए है जीरा, उसके बाद डाल दिए है तेज पत्ता और साथ ही यहाँ मैंने दालचीनी और कुछ खड़े मसाले लिए हैं और साथ ही मैंने हींग भी डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से भुनेंगे। भुनने के बाद अब हम इसमें तैयार किया हुआ मसाला यानी कि टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाकर इसमें डाल देंगे। और अब इस पेस्ट को आप अच्छे से भुनें। इस पेस्ट को तब तक भुनें जब तक कि जो पेस्ट है वो तेल ना छोड़ दे। तो अब हम यहाँ डाल लेंगे नमक। तो नमक आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अगर आप तेज़ खाते हैं तो तेज़ डाल सकते हैं। अब जब तक तेल ना छूट जाए तब तक इस मसाले को अच्छे से पकाना। देखिए तेल जो है वो छूट चुका है, जो पेस्ट है हमारा अच्छे से पक चुका है यहाँ पर। अगर आप पेस्ट को अच्छे से भूनते हैं, इसका एक फ़ायदा ये होता है कि जो सब्जी है सब्जी का स्वाद दो गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए अब हम मसाले डाल देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ डालेंगे हल्दी, उसके बाद यहाँ हम डालेंगे गरम मसाला आधा चम्मच, धनिया पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आप आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं। तो अब इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। तो अब मसाला यहाँ अच्छी तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे उबली हुई मटर और इसे डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो अब यहाँ हम डाल देंगे पानी। अपने हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी ठीक चाहिए तो पानी कम डालिए। तो अब हम इसे ढक्कन लगाकर इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो पकने का समय कुल मिलाकर पाँच से दस मिनट का होगा, क्योंकि इसे हमने पहले ही उबाल दिया है। देख सकते हैं सब्ज़ी है काफ़ी अच्छी तरीके से उबल चुकी है, पक चुकी है। तो अब मैं यहाँ स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ी कसूरी मेथी डाल दूँगी और साथ ही मैं यहाँ हरी धन, कटी हुई हरी धनिया डाल दूँगी। तो इस तरीके से हमारी जो ग्रेवी है वो तैयार हो चुकी है। तो अब बारी है चटनी की। चलो चटनी बनाने के लिए हम यहाँ ले लेते हैं कटोरी में इमली। इसे आप गर्म पानी में भिगो के रखिए, 20 मिनट तक आप भिगो के रखिए, काफ़ी अच्छे से फूल जाती है इमली। और साथ ही हम चटनी बनाने के लिए यहाँ गुड़ लेंगे। अभी आप देख सकते हैं जो इमली है वो भीग चुकी है। तो चलिए जला लेते हैं यहाँ गैस और चटनी बनाने का जो सफ़र है वो शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने ले ली है कढ़ाई, आप किसी भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस कढ़ाई में हम डाल देंगे गुड़ और साथ ही डाल देंगे हम इसमें इमली। अब हम इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी और इसे अच्छी तरीके से गुड़ के घुलने तक पकाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो चटनी है वो यहाँ तैयार हो चुकी है। अभी इस स्टेज पर हम इसमें थोड़ा सा नमक मिला लेंगे साथ ही और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसे मैंने एक छलनी की सहायता से इसे छान लिया है। तो चटनी तो अब तैयार है, अब बारी है pattice की। तो यहाँ मैंने चार से पाँच आलू ले लिए हैं। अब इसे अच्छे से मैशर की सहायता से इसे मिक्स कर लेना है। साथ ही यहाँ एक प्लेट ले लेती हूँ जिसमें मैंने थोड़ा पानी ले लिया है और ये जो ब्रेड है इसका कॉर्नर का जो भाग है उसे अलग कर देना है। अब इसे हम इस तरीके से भिगो लेंगे हल्के हाथों से। इसे हमें दबा कर निचोड़ लेना है कुछ इस तरीके से, यानी कि हमें सिर्फ इसे गीला करना है और उसका जो पानी है वो निकाल देना है। और इस तरीके से इन आलू की जो मैश किया हुआ आलू है उस पर डाल देना है। तो इसमें ब्रेड डालने से एक फ़ायदा यह भी है कि जो pattice है उसका शेप काफ़ी अच्छा आता है और जो टेस्ट आता है वो तो बहुत ही बढ़िया आता है। तो जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए आप ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी recipe को। तो इस तरीके से पाँच से छः जो ब्रेड के स्लाइस है आपने इस तरीके से भिगो कर इस आलू के मिश्रण में डाल देना है और इन्हें अब अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो अब इस स्टेज पर हम यहाँ थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए मिश्रण, तब हम इसकी गोलियाँ बनाएँगे। तो इस तरीके से आपको ये गोलियाँ बनानी है और इसे शेप देना है। तो यहाँ मैंने गोल शेप दिया है, आप चाहे तो किसी भी तरीके का शेप दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने सारे जो pattice है वो तैयार कर लिया है। अब हम इसे सेकेंगे। तो भूनने के लिए मैंने यहाँ एक पैन ले लिया है और उसमें डाल दिया है थोड़ा सा तेल और इस तरीके से यहाँ हम सेक लेंगे एक एक करके। तो भूरे रंग आने तक इसे अच्छे तरीके से पका लेना है। अब देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और खाने में तो बहुत ही बेहतर लगते हैं। तो इस तरीके से हमारी जो टिक्की है वो भी रेडी है और अब हम यहाँ गार्निश करेंगे। गार्निश के लिए ले ली है मैंने यहाँ टिक्की, साथ ही उस पर डाले हैं मटर की सब्ज़ी विथ इमली की चटनी और यहाँ डाल दिया है मैंने सेव और साथ ही बुरक दिए हरी धनिया। तो तैयार है हमारी आज की recipe ragda pattice. अगर फ्रेंड आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।